हेलो नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों और प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है me and my YouTube class के अंतर्गत। आ, ये जो क्लास है वह अब थर्ड टाइम हो रही है। एक्चुअली कहने का मतलब है कि दो बार इस क्लास को आपके सामने लाइव लाया गया, लेकिन नेटवर्क इशू की वजह से ये क्लास आपके समक्ष नहीं आ पाई और स्टूडेंट इंतज़ार करते रहे। तो अब ये एक नए टाइम टेबल, यानी कहने का मतलब बिल्कुल ही अलग टाइम पर आपको ये लाइव क्लास मिल रही है। और इस क्लास में हम हिन्दी साहित्य के जो इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं उसको आपके समक्ष रख रहे हैं और इसका एक और पार्ट मिलेगा, यानी कुल मिलाकर हम आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन हैं हिंदी के, जो आपके छोटे छोटे कह सकते हैं आने वाली संभावित जो हैं, या मान लीजिए एक क्वेश्चन आपके बड़े के रूप में भी आ सकते हैं, तो उसी को लेकर ये क्लास आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और क्लास को प्लीज़ शेयर कर लीजिएगा और एक एक चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट हम बताएंगे तो इसको नोट भी कर लीजिएगा, ठीक है जी। तो चलो शुरू करते हैं अपनी क्लास को। और मैं चाहूँगा कि आप इस चीज़ को नोट भी करें और अगर इंपॉर्टेंट है तो उसको स्क्रीनशॉट लेते रहिएगा। वैसे ये आपको पता है स्क्रीनशॉट कब लेना है कब नहीं लेना है, बट फिर भी आपको बता देते हैं, ठीक है जी। वेलकम भारत, रेखा और काव्या जी, वेलकम वेलकम, बिल्कुल। तो देखिए बात करते हैं पहले इंपॉर्टेंट, जस्ट आप सभी को पता होगा हिन्दी साहित्य का स्वर्ण युग किस काल को कहा जाता है, और ये आपको मैंने आ, उस समय बताया था लेकिन नहीं कर पाया था क्वेश्चन का आंसर सवाल। तो अब देख लीजिए भक्ति काल को, भक्ति काल को हिन्दी साहित्य का स्वर्ण युग माना जाता है। क्या माना जाता है? स्वर्ण युग माना जाता है। इसी प्रकार से भक्तिकालीन साहित्य को मुख्य रूप से कौन सी दो भागों में बांटा गया है, नोट कर लीजिएगा। भक्तिकालीन साहित्य को मुख्य रूप से कौन सी दो भागों में बांटा गया है, तो नोट करना है सगुण भक्ति धारा और निर्गुण भक्ति धारा, ठीक है, ये दोनों नोट कर लीजिएगा। आगे देखो इसी तरह से बात करते हैं, नेक्स्ट यहाँ पर आगे बढ़े तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, भक्ति काल की निर्गुण काव्य धारा, भक्ति काल की निर्गुण काव्य धारा के अंतर्गत कौन कौन सी धाराएं आती है। और ये प्रश्न सिंपल है, बहुत ही इजी वाला है, क्योंकि यहाँ पर देखिए पहले से आंसर नोटेड है कि संत काव्य धारा और सूफी काव्य धारा, नोट कर लीजिएगा, संत काव्य धारा और सूफी काव्य धारा। ओके जी, आगे बात करते हैं इसी तरह से भक्ति काल के संत कवियों ने किन काव्य धाराओं का उल्लेख किया है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, भक्ति काल के संत कवियों ने किन काव्य धाराओं का उल्लेख किया गया है, तो भक्ति काल के संत काव्यों ने इंपोर्टेंट या वापस रिवीजन के तौर पर देख लीजिए, सगुण भक्ति धारा और निर्गुण भक्ति धारा काव्यों का उल्लेख किया गया, ठीक है। बहुत ही इजी वाला है और इसको एकदम आराम से आप समझ सकते हैं। आगे देखिए बात करते हैं तुलसीदास की माता पिता एवं उनके जन्म स्थान के बारे में बताना है। तो इसका आंसर देख लीजिए सीधा यहाँ पर है कि तुलसीदास की माता का नाम हुलसी है और मतलब था, और इनके पिताजी का नाम आत्माराम, और इनका जो जन्म स्थान है वो है राजापुर। क्या है? राजापुर, याद रख लीजिएगा। आगे इसी प्रकार से हम आपके लिए बात करें इंपोर्टेंट, तो देखिए यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो बता रहा हूँ वो देख लीजिए, क्योंकि ये एग्जाम में आने वाले हैं, इसलिए मैं सोचता हूँ कि आप इसको याद कर लें। कृष्ण भक्ति शाखा और राम भक्ति शाखा की भक्ति भावना की चार विशेषताएं। क्या कह रहे हैं? भक्ति भावना की चार विशेषताएं बतानी है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर हम बढ़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए असमानताएं बतानी, क्या बतानी है? असमानताएं। तो पहली देखिए, कृष्ण भक्ति शाखा में सख्य भाव की भक्ति है, वात्सल्य एवं श्रृंगार रस का चित्रण किया गया है, पुष्टि मार्गीय परंपरा एवं भ्रमर गीत परंपरा रही है। जबकि बात करें राम भक्ति शाखा में तो दास्य भाव की भक्ति है, सभी रसों का इसमें चित्रण किया गया है और लोक कल्याण का भाव तथा आराध्य लोक रक्षक का चित्रण इसमें किया गया है। यानी दोनों को बहुत अच्छी अच्छी डिटेल से आपको बताने जा रहा हूँ। नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं तो देखिए नेक्स्ट यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि सुदामा चरित काव्य की कथा का स्रोत क्या है, यानी ये जो कथा लिखी गई है इनके स्रोत के रूप में क्या है। तो ध्यान रखना है कि सुदामा चरित काव्य की कथा का स्रोत श्रीमद् भगवत के इस दसम स्कंद से लिया गया है। तो यानी इसका स्रोत है श्रीमद् भगवत के दसम स्कंद और ये इसका स्रोत है। आगे देखिए, कबीर की भाषा पर अपने विचार व्यक्त कीजिए। कबीर, तो आप सभी को पता है कबीर की भाषा में सभी भाषाओं के शब्द सम्मिलित होते हैं और इसीलिए इसे विद्वानों ने सदुकड़ी की भाषा का नाम दिया है। कौन सी भाषा? सदुकड़ी, याद रख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, किन्हीं दो संत कवियों के नाम बताइए। वैसे बहुत सारे हैं, लेकिन अगर शॉर्ट में डायरेक्टली क्वेश्चन आता है तो देख लीजिए आपके लिए क्वेश्चन का आंसर रहेगा कबीर दास और दादू दयाल। कबीर दास और दादू दयाल, नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, आपके लिए इंपॉर्टेंट जो जाना जरूरी है और वो आप समझ लीजिएगा, ठीक है। देखिए, रामचरितमानस किस भाषा में रचित है? तो रामचरितमानस अवधी भाषा में रचित है। किसमें रचित है? अवधी भाषा। इसको नोट कर लीजिएगा प्यारे विद्यार्थियों। Hello Pooja, welcome, good evening. तो देखिए, सगुण भक्ति का आशय क्या है? ये प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई चलो ये बात है तो सगुण भक्ति का आशय क्या है, यानी क्या मतलब है। तो देखिए, ईश्वर के सगुण, साकार और अवतारी स्वरूप की भक्ति करना, ये इंपॉर्टेंट है कि ईश्वर के सगुण, आकार और अवतारी स्वरूप की भक्ति करना और उसी को सर्वशक्तिमान परमात्मा मानना सगुण भक्ति कहलाता है, ठीक है जी। हाँ, हिंदी लिटरेचर है काव्या, बिल्कुल हिंदी लिटरेचर है। ये कौन सी क्लास है? हाँ पूजा जी हिंदी है, क्योंकि इसमें इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम के लिए, इसलिए मैं आपको स्लो पढ़ा रहा हूँ, आप इसको एक एक नोट कर लीजिएगा, ठीक है।
ये हिंदी साहित्य यानी लिटरेचर की क्लास है। तो देखिए आगे देखते हैं, सूफी काव्य धारा के दो कवियों के नाम बताइए। कौन सी काव्य धारा का कह रहे हैं? सूफी काव्य धारा के। तो नोट करना है सूफी काव्य धारा के दो कवियों के नाम, एक तो है मलिक मोहम्मद जायसी और दूसरा याद रखना कुतुबुद्दीन शेख। ये इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। आपकी क्लास, यस आपकी क्लास यही है ना, दूसरी कौन सी आज और क्लास लगने वाली है तो उसके लिए भी आप अपडेट रहिएगा। आइए देखिए, हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वप्रथम किस भाषा में लिखा गया, ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तो सर्वप्रथम हिंदी भाषा का जो इतिहास है ना वो फ्रेंच भाषा में लिखा गया था, क्योंकि फ्रेंच ही लोगों ने इसको लिखा था। आगे बात करते हैं तो इंपॉर्टेंट मान के नोट कर लीजिएगा। आदिकाल की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। आदिकाल की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, या फिर ये प्रश्न ऐसा न आकर दूसरा भी आ सकता है कि रासो ग्रंथ की दो विशेषताएं बताइए, रासो ग्रंथ की, ठीक है। हिस्ट्री की क्लास, हिस्ट्री का तो सिलेबस पूरा हो चुका है, एक आध कोई अगर है तो हम प्लान करते हैं आज के। तो देखिए रासो ग्रंथ की दो विशेषताएं कि इसमें युद्धों का सजीव वर्णन किया गया है और वीर एवं श्रृंगार रस का समन्वय है। वीर एवं श्रृंगार रस का क्या है इसमें? समन्वय है, ठीक है। कोई बात नहीं, हिंदी नहीं है तो आपने पिछली रिकॉर्डेड क्लास देख ली होगी, एक बार वो देख लीजिए। आगे देखिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नंबर 15, आदिकाल का नामांकन विभिन्न विद्वानों ने किन नाम से किया है? यानी आदिकाल जो है इसको अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग नाम दिए हैं, तो किन विद्वान ने क्या नाम दिए हैं वो देखते हैं। तो देखिए नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, सीधे मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ। 15 और 16 से कंटिन्यू वही क्वेश्चन है। तो देखिए आदिकाल को नोट कर लीजिएगा, आदिकाल को सिद्ध सामंत का काल किस विद्वान ने दिया? यानी आदिकाल को सिद्ध सामंत का काल का है, किसने कहा है? राहुल सांकृत्यायन ने। ओके, और इन्होंने इसको सिद्ध सामंत काल के नाम से पुकारा है। आगे नेक्स्ट है कि भाई आदिकाल को संधि काल या सारण काल का नाम किस विद्वान ने दिया है? आदिकाल को किस विद्वान ने संधि काल या सारण काल का नाम दिया है? ये प्रश्न एग्जाम के लिए आ सकता है। राम कुमार वर्मा ने। किसने? डॉक्टर राम कुमार वर्मा। आगे देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को किस नाम से पुकारा है? किसने? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को किस नाम से पुकारा है? तो नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, वीर गाथा काल। क्या? वीर गाथा काल। और इसी से संबंधित और प्रश्न यहाँ पर नोट करें कि आदिकाल को वीर गाथा का काल किसने कहा है? जस्ट हमने बात करी आचार्य रामचंद्र शुक्ल, घुमा के आ सकता है तो इसको पता होना चाहिए। यस यस संपत, बिल्कुल सही आंसर दिया आपने। आगे देखिए, आदिकाल को राहुल सांकृत्यायन ने क्या नाम दिया और क्यों दिया? देखो क्या नाम दिया ये तो मैंने अभी उत्तर बताया कि राहुल सांकृत्यायन ने आदिकाल को सिद्ध सामंत काल नाम दिया। और क्यों दिया तो देखिए, क्योंकि उनकी दृष्टि से इस काल में सिद्धों की वाणियों और सामंतों की स्तुतियों से दो ही प्रवृत्तियों को प्रमुख रूप में इसमें देखा गया है, इसलिए इन्होंने इसका नाम सिद्ध रखा है। क्लियर है, समझ में आ गया। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 21, और आपके लिए इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिएगा। क्लियर नहीं दिख रहा है डियर, मेरे यहाँ से बिल्कुल एकदम मस्त वाला कहते हैं ना, अच्छा दिखने वाला आ रहा है। आप ऐसा करें, अपने एक बार वीडियो की क्लियरिटी बढ़ा दीजिए। काफी बार होता है या फर्स्ट बार आप जब देखते हैं ना थोड़ा थोड़ा ऐसा लगता है, तो काव्या बिल्कुल एक बार क्लियरिटी बढ़ा दीजिए वीडियो की। आदिकाल का समय क्या है, ये नो प्रश्न आने के लायक है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने आदिकाल को जो समय बांटा है या बताया है वो है 1050 ईस्वी से लेकर 1375 ईस्वी। याद कर लीजिएगा, 1050 से लेकर 1375 ईस्वी। ओके, नोट कर लीजिएगा। सर आप जालोर से पढ़ा रहे हो क्या? यस संपत, जालोर से पढ़ा रहा हूँ। आगे नोट कर लीजिएगा, संत काव्य की तीन विशेषताएं बताइए। संत काव्य की तीन विशेषता बताइए। तो चलो देखते हैं। पहली, निर्गुण निराकार ब्रह्म की उपासना का प्रतिपादन किया गया है। दूसरा, संत काव्य में मूर्ति पूजा अवतारवाद का विरोध किया गया है। तीसरा, गुरु की महत्ता को स्वीकार किया गया है। तीन इंपॉर्टेंट बातें आपको बताई यहाँ पे। आगे नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की ओर। तो नोट कीजिएगा, राम भक्ति काव्य की प्रमुख दो विशेषताएं लिखिए। राम भक्ति काव्य की प्रमुख दो विशेषताएं बताना है। तो पहली है लोक संग्रह और लोक रक्षक की भाव भक्ति। दूसरी है दास्य भाव भक्ति भावना से अभिभूत है राम भक्ति काव्य। नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं प्यारे विद्यार्थियों, क्वेश्चन नंबर 24। तो मेरे साथ समझिएगा, गोस्वामी तुलसीदास के द्वारा रचित कोई दो ग्रंथों के नाम बताइए। और मैं आपको इंपॉर्टेंट ग्रंथ सभी बता देता हूं। तो देखिए, रामचरितमानस, कवितावली, गीतावली और विनय पत्रिका। क्या है? विनय पत्रिका। नोट कर लीजिएगा। इसी प्रकार से यहां पर देखें तो नोट कर लीजिएगा। यस प्रियंका जी, कोई बात नहीं काव्या जी, जब स्पीड सही हो बेटर रहेगा। सूफी काव्य रचनाओं से प्राय किस भाषा को अपनाया गया? नोट करना है एक बार कि सूफी काव्य रचनाकारों ने, सूफी काव्य जिस भी रचनाकार यानी जो विद्वान जिन्होंने सूफी काव्य लिखा है उसमें किस भाषा को अपनाया गया है, तो नोट करना अवधी भाषा। कौन सी भाषा को अपनाया गया है? अवधी भाषा को। क्लियर है? एकदम क्लियर होना चाहिए आपके दिमाग में, ठीक है जी। आगे बात करते हैं। देखिए, बीजक के संकलनकर्ता कौन है, यानी बीजक जो ग्रंथ है या बीजक पदावली जो है वह किस विद्वान के द्वारा लिखी गई है, तो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बीजक के संकलनकर्ता का नाम है कबीर दास। क्या है राइट आंसर? कबीर दास। नोट कर लीजिएगा। यस प्रियंका जी, हेलो जी। आगे बात करते हैं जो क्वेश्चन नंबर 27 इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन को हम बहुत ही इंपॉर्टेंट मान के नोट कर लीजिएगा। क्या लिखा है? अष्टसाप के कवियों के नाम बताइए।
क्या प्रश्न किया गया है? अष्टसाप कवियों के नाम बताइए। सर स्क्रीनशॉट कैसे लेना है? स्क्रीनशॉट सिंपल है ना, तीन फिंगर लगाइए मोबाइल पर। आप तीन तीन फिंगर करते हैं ना स्क्रीनशॉट, जो जिसका मोबाइल जैसा सिस्टम होता है उस अकॉर्डिंग आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या आपका आपका वॉल्यूम या कोई और बटन से आप कीबोर्ड लेते हैं, वैसे स्क्रीनशॉट आपकी इच्छा है जैसे ले सकते हैं। हर एक मोबाइल का अलग सिस्टम होता है। तो देखिए अष्टसाप कवि याद कर लीजिएगा एक एक नाम, सूरदास, कुंभनदास, परमानंद दास, कृष्णदास, गोविंद स्वामी और नेक्स्ट है चित्त स्वामी, चतुर्भुज दास एवं नंददास। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आठ कवि जिसे अष्टसाप कवियों के नाम से जाना जाता है। बढ़ते हैं क्वेश्चन इंपॉर्टेंट 29 और 29 क्वेश्चन आपके लिए हैं कि तुलसीदास की भक्ति में कौन सा भाव प्रमुख रूप से है? तुलसीदास की भक्ति में कौन सा भाव प्रमुख है? तो नोट करना है, तुलसीदास की भक्ति भावना लोक संग्रह की भावना से प्रेरित है। कौन सी भावना से? लोक संग्रह की भावना से प्रेरित है और इनका समन्वयवाद उनकी भक्ति भावना में दिखाई देता है। उनकी भक्ति में दास्य भाव की प्रधानता है। दास्य भाव नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट। वो तो पता है सर, लेकिन इसके अभी नोट्स नहीं बना सकते आपके साथ। कोई बात नहीं डियर, अभी नहीं बनाएंगे ना तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बाद में एक एक स्क्रीनशॉट से आप नोट बना लीजिएगा। अभी आप समझ लीजिए, अभी एक बार पूरी ईमानदारी से प्रश्न को समझ लीजिए और जब नोट्स बनाएंगे तो रिवीजन हो जाएगा आपका, डबल हो जाएगा। ठीक है, आगे बात करते हैं। तो देखिए तुलसीदास भक्ति किस धारा के कवि है? तुलसीदास भक्ति की किस धारा के कवि है? पुनः सुन लीजिएगा, तुलसीदास भक्ति की किस धारा के कवि है? और आप सभी को पता है, अगर आपने ये पढ़ा है तो देखिए तुलसीदास भक्ति काल की सगुण धारा के अंतर्गत राम भक्ति काव्य धारा के प्रमुख प्रतिनिधि और कवि हैं। प्रमुख प्रतिनिधि और कवि है। ठीक है जी, आगे नोट करें तो देखिए क्वेश्चन नंबर 31 की ओर जाते हैं और यहाँ पर नोट कर लीजिएगा, हिंदी का प्रथम कवि किसे माना जाता है? तो वैसे देखा जाए ये प्रश्न थोड़ा कंफ्यूजन वाला भी है प्यारे विद्यार्थियों, क्योंकि देखिए यहाँ पर भी लिखा है कि हिंदी के प्रथम कवि को लेकर विद्वानों में मत एक ही है। मत एक नहीं मतलब मत एक नहीं है, मत एक नहीं है। जैसे शिव सिंह तोमर, शिव सिंह सेंगर पुष्प या झाड़ू को राहुल सांकृत्यायन सिद्धि कवि सरहपाद को बताते हैं तथा डॉक्टर गणपति चंद्र गुप्त शालिभद्र को हिंदी का प्रथम कवि बताते हैं। इस प्रकार से अलग अलग विद्वान अलग अलग कहते हैं, लेकिन शायद ये क्वेश्चन आ भी सकता है, तो एक बार आपको पता होना सही है। ठीक है जी। सर पी डी एस यू के लिए भी है क्या ये? पी Dear P D S U C, समझ नहीं आया आप क्या कह रहे हैं, ये मतलब आपकी यूनिवर्सिटी का नाम है क्या? आगे देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर थर्टी वन, थर्टी वन को देखिए, लौकिक साहित्य रचने वाले किन्हीं तीन कवियों के नाम बताइए। प्रश्न वापिस सुन लीजिए, लौकिक साहित्य रचने वाले किन्हीं तीन कवियों के नाम बताइए। आप सभी को पता होना चाहिए लौकिक साहित्य रचने वाले तीन कवि, पहले अब्दुल रहमान, दूसरा है बब्बर और तीसरा है अमीर खुसरो। ये तीन कवि है जो लौकिक साहित्य रचने वाले कवि के तौर पे जाने जाते हैं। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, ये बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। सूफी का अर्थ क्या है? और आपने हिंदी अभी तक अगर तैयारी की है तो आपने ये पढ़ा होगा सूफी का मतलब क्या होता है। देखिए समझते हैं, सूफी शब्द की उत्पत्ति सपा से मानी जाती है, ये आप सभी को पता है, और इस विचार से इसका अर्थ निकलता है पवित्रता, यानी पवित्र, कोई भी चीज पवित्र होती है। ठीक है, और अगर कुछ जगह देखा जाए तो इसका अर्थ ऊन से भी लिया जाता है कि सूफी का मतलब होता है ऊन, ऊनी वस्त्र और ऊन से लिया जाता है। और डॉक्टर विमल कुमार जैन सूफी शब्द की उत्पत्ति को ग्रीक भाषा से संबंध करके बताते हैं और उसके अकॉर्डिंग उन्होंने कहा है कि सूफी सोफिया शब्द से बना है और जिसका अर्थ है ज्ञान। क्या है? ज्ञान। तो इस प्रकार से प्यारे विद्यार्थियों, सूफी के अलग-अलग अर्थ और अलग-अलग उत्पत्ति के संबंध में अगर प्रश्न भी आता है ना तो सटीक आंसर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपके लिए ध्यान दीजिएगा, ये हितेश, ये पीडीएफ जिसने हिंदी साहित्य का ऐप पर कोर्स लिया है ना, वहां पर ये पीडीएफ मिलेगी। ठीक है, समझ गए ना प्यारे विद्यार्थियों? ये पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी? जहां पर आपने ऐप के ऊपर हिंदी साहित्य का कोर्स परचेज किया है तो वहां से ये पीडीएफ मिलेगी। और अगर नहीं लिया है तो टेंशन मत लीजिए, कल बड़ा धमाकेदार ऑफर आपके साथ आने वाला है। कल छब्बीस जनवरी है और इस बार सब रिकॉर्ड तोड़कर रिकॉर्ड करके आपको ऐप पर ऑफर दिया जाएगा। यानी सभी जनवरी कल है और सभी कोर्स हैं वो प्रति कोर्स आपको सिर्फ और सिर्फ छब्बीस रुपये मात्र फीस पर दिए जाएंगे। छब्बीस रुपये यानी लूट लीजिए। जश्न है आजाद, कहने का मतलब गणतंत्र का यहाँ पर, तो इस जश्न के अंतर्गत शामिल हो जाइएगा और बिल्कुल नॉमिनल फीस पर छब्बीस रुपये के नॉर्मल फीस पर आपको पूरा कोर्स देने के लिए मैं पूरी तरह तैयार हूँ। तो अगर जिसने ऐप डाउनलोड नहीं की है वो आज कर लीजिएगा, क्योंकि नहले पे दहला यानी चौका लगा दीजिएगा। और आने वाले विभिन्न प्रकार के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उनके सॉल्यूशन की पीडीएफ आपको सभी अलग-अलग इंपॉर्टेंट जो कोर्स है उसमें मिलेगी। ठीक है जी, तो ये एक छोटी सी इंपॉर्टेंट क्लास थी, इसका पार्ट टू आपको बहुत जल्द मिलेगा। आपको हम मिलेंगे वापस सवा छः बजे इंपॉर्टेंट क्लास को लेकर। तब तक के लिए इस क्लास को शेयर कीजिए। और मैं ये चाहता हूँ कि अब एग्जाम आने वाले हैं ना, तो पूरी तरह से मन लगा के पढ़ाई कीजिए। मन यानी दिल और दिमाग दोनों पढ़ाई में होना चाहिए। ठीक है जी, तो प्यारे विद्यार्थियों अब इस क्लास को करते हैं समाप्त और आप सभी से मिलते हैं प्यारी सी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्लास के लिए। और मैं चाहता हूं कि आज फर्स्ट ईयर की तीन क्लास करवा दूं, तो पहली तो मैंने करवा दी और दो क्लास और आपके लिए देखते हैं कौन सी क्लास आती है। तो अपडेट रहिएगा, और जो जागेगा वो पाएगा और जो सोएगा वो खोएगा, तो ध्यान रखिएगा डियर। ओके जी, तो thank you so much and.